हलो बच्चो कैसे हो आप सब आज हम आपके लिए D-letter words लेके आए हैं अभी तक आपने पढ़ा A-letter, B-letter, C-letter words आज हम आपको D-letter के words से मिलाने वाले हैं Let's start ये देखो ये पिंग कलर में D है D से कौन-कौन से words होते हैं यहाँ आओ, कितनी प्यारी से दिखने वाली कौन है ये डग है, D-for duck ऐसे आपके पास toys भी होंगे न, आप उनसे खेलते होंगे यहाँ आओ, अरे वाँ, ये ब्राउन कलर में कौन है ये तो डोगी है, प्यारा-प्यारा सा डोग सब अपने घरों में पालते हैं कुछ लोग इसको ये है D-for dog ये देखो, ये क्या है इसको तो बजाने से बहुत अच्छी आवा आ जाती है और जैसे ही ये बजता है, सब लोग डांस करने लग जाते हैं ये ड्रम है, D-for drum यहाँ आओ, हरे वा, ये तो रेड कलर में ब्लैक डोटिट के साथ क्या है? ये तो डाइस है, आप लुडो खेलते हो, स्नैक और लेडर खेलते हो ना ये उसमें काव आती है, इससे हम नंबर काउंट करते हैं और उपर आओ, वा, ये कौन है, ये तो रिदम है अरे वा, ये क्या कर रहा है, यहाँ म्यूजिक चल रहा है, ये तो डान्स कर रहा है आप सबको डान्स करना अच्छा लगता है तो ये देखो, रिदम कितना सुन्दर डान्स कर रहा है अरे इसके ऊपर भे कुछ हो रहा है, देखो, देखो, देखो समझ में आया आपको D letter से कौन-कौन से वर्ड होते हैं देखो D for duck, D for dog, D for drum, D for dice, D for dance, D for dolphin अब तो आपको समझ में आ गया होगा, D letter के कौन-कौन से वर्ड होते हैं चलो, अब हम इन सब वर्ड को लेके एक प्यारी से स्टोरी बनाते हैं जैसे हमने C letter की बनाई थी, let's start, देखो बच्चो, यह देखो, यहाँ कौन है यह प्यारा सा बोई, अरे यह तो रिदम है, पैचाना इसको, कित्ती अच्चे से सो रहा है यह और इसको तो एक देखो-देखो, एक प्यारा सा ड्रीम भी आया है कौन है इस ड्रीम में रिदम के? अरे ये गिफ्ट दे रहा है कोई ये तो रिदम के डैड है और देखो रिदम को गिफ्ट दे रहे है क्या गिफ्ट दिया है रिदम को पता है आपको देखो इस बोक्स में ये तो लूडो और डाइस है खेलने के लिए और जो डैस्क पे लख्की हुई है यहाँ देखो गिफ्ट पाकर रिदम और उसका डोग कैसे अच्छे से डांस करने लग गे है ना बड़ा क्यूट सा ड्रेम अरे यहाँ देखो यह तो वही ड्रम है ना जो पीचे हमने पढ़ा था इस ड्रम को इन दोनों ने जोर जोर से बजाया और जब यह ड्रम जोर से बजा रहे थे तो पास की एक नदी में एक ड़क और डॉल्फिन ने भी गाना गाया और वह खुशी खुशी से जम करने लग गई और उसके बाद उसके ड्रीम में क्या हुआ होगा अरे अरे देखो देखो ऊपर फिर उसने अपनी डोल को उठाया और उसको भूख लगने लग गई तो उसने डोनेट खाया अरे डोनेट तो सबको पसंद होता है ना हाँ आपने भी खाया होगा डोनेट खाकर रिदम जट से उठा और उसने सोचा ये तो मेरा ड्रीम था और वो अपने मम्मी पापा के पास गया और अपना पूरा ड्रीम बताया लेकिन सोचू क्या हुआ होगा ड्रीम बताने के बाद ये हुआ कि उसके मम्मी पापा ने वाके में उसको एक गिफ्ट दिया और रिदम अपने डोक और डोल के साथ मस्ती करते हुए खेलने लगा तो बच्चो अब आपको समझ में आ गया ना अच्छे से दी लेटर्ट से कौन-कौन से वर्ड बनते हैं चलो इस स्टोरी में ढूंडते हैं देखू दी फोर ड्रीम जो रिदम ने ड्रीम लिया था दी फोर डोल जो रिदम की डोल थी D4 डॉनेट जो रिदम ने खाया था अपने डृम में D4 ड्रम और ड्रम बजाकर वो बहुत अच्छे से खेल रहा था D4 डाइस जो उसके डैड ने उसको गिफ्ट किया था और D4 डान्स जो अपने डोग के साथ उसने मस्ती से डान्स किया था D4 डाइस जो ड्रम की अवास सुनके गाना गा रहे थे और वो डॉल्फेन जम कर रही थी तो देखा D लैटर के वार्ट्स ने कितनी प्यारी स्टोरी बनाई है तो समझ में आ गया ना बच्चो D4 dream, D4 dad, D4 doll, D4 donut, D4 dice, D4 dance, D4 duck, D4 dolphin तो देखा D लैटर के वार्ट्स ने कितनी प्यारी स्टोरी बनाई है तो सब समझ में आ गया ना आपको अब हम नेक्स्ट वीडियो में E लैटर के वार्ट्स के साथ मिलते हैं तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार क्या हुआ है